आप में शेयर करने जारी हूँ कंडेंस मिल्क एक इजी रेसिपी अब आपको जब भी आईस्क्रीन केक, लड़ू या बर्फी बनाना होना तो कंडेंस मिल्क मारकेट से लाने का इंतजार किये भीना आप घर पे ही इसे मिल्क और एक सीक्रिट इंगिडियन के साथ बहुत ही मिल्क आप ऊद्ध से तयार कर सकते हैं और आप इसको एक हफ्ते के लिए फ्रिज में भी स्टोर करके रख सकते हैं तो वीडियो पसंद आए तो शेयर जरूर करें और अगर आप मेरे चैनल पे चैनल डेडीर स्थी रेसिपी को ज़रू सब्स्क्राइब कर लें तो चलिए से बनाना शुरू करते हैं हेलो फ्रेंज वेल्कम तो मैं चानल डीडीसी रेसेपी कंडेंस बनाने के लिए यह आधा लीटर फुल फैट मिल्क यानि की 500 ml दूद है यह आधा कप चीनी और एक चथाई चमच बेकिंग सोडा इसको खाने वाला सोडा या फिर मीठा सोडा भी कह फुल फ्लेम करके दूद को उबालाने के लिए छोड़ दे तो देखिए दूद में उबालाना शुरू हो गया है तो इसको एक स्पेटूला की हेल्प से अच्छे से इस तरह से चलाते ताकि इसके उपर जो मलाई है वो बिल्कुल हट जाए और तब इसके उपर हम डाल दे चलाते हुए दूद और चीनी को एक साथ पकाना है जब तक कि यह आधे से भी कम हो जाए रिडियूस होकर और साइट से जो मलाई जमती रहे तो इसी में डालते रहे क्योंकि बाद में अगर एक सांथ निकालेंगे ना तो बिल्कुल खुरशन जैसी हाट निकलेगी और वह बिल्कुल नहीं होनी चाहिए क्योंकि कंडेंस बिल्क हमारा बिल्कुल स्मूद बनके त्यार होना चाहिए और इस तरह से चलाने के प्रॉसस में इसका गलर भी बहुत ही अच्छा आने लग जाता है तो जब यह से रिडियूस होके आधा रह जाए ना तो उस वक्त हम इसम चला लेंगे तो इसमें बहुत जाग फॉर्म होंगे लेकिन घबराइए नहीं थोड़ी देर में यह जितने भी फ्यूमस बन रहा है ना वह सबसाइड हो जाएंगे बेकिक सोडा से ऐसा होता है कि जो मिल्क हमारा है बहुत जल्दी गाड़ा होने लगता है और उसमें तब यह तयार होता है तो अभी हमें इसे और चलाना है मीटियम हीट करके हम अब इसको पका लेंगे और तो आप देख सकते हैं यह गाड़ा होना शुरू हो गया कलर भी इसका चेंज होने लगा है लेकिन अभी इससे हम और पकाएंगे और चलाएंगे तो अब देखिए य बीपतला है लेकिन इस स्टेज में आप देखेंगे क्योंकि थंडा होने के बाद यह और बी गाड़ा होगा ऐसे हाथ पे करके देखें जब यह बहुत ज़दा स्टिकी होने लगे अब अब हच्छी पकने लगे तो समझ लीजिये कि कंडेंस बिल्कुल रेड़ी हो चुका तो अब यह बिल्क थंडा हो चुका है और कंडेंस मिल्क बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है तो अब आप इसे आइस क्रीम केक और तरह की मिठाईया जैसे लड्डू बर्फी बहुत बना कर एंजॉय कर सकते हैं तो इसको जरूर चुराए करें आप अब आपको मार्केट से कंडेंस मिल्क लाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी आप खुदी घर पे तैयार कर सकते हैं टेक्श्यर देखें इसका कितना अच्छा बना है तो वीडियो पसंद आए तो शेयर करें और चैनल डीडीसी रेसिपीस को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें थैंक्स पर वाचिंग तिल भाइन एक्स वीडियो गुडबाई हेल्दी रहिए खुश रहिए